ब्राजील वाइड लाइफ, on the basis of figure 5.4, answer the following question, name the species shown on the map, map में कुछ species है, यहाँ पर map है figure 5.4 पर, इसमें जो species animals दिख रहे हैं, उनका नाम देना है, कुछ का नाम यहाँ पर अल्रेडी दिया हुआ है, कॉंडर, अनकॉंडर, गोल्डन लाइन, टैमरें, माकाव, एक्सेटर, तो इसमें first कॉंडर, देखो कॉंडर, वल्चर की तरह, वल्चर पता होगा, आपको गीदर, गीद कहते हैं, जिसको गीदर नहीं, सौरी गीद, ठीक जिसके नेक पे और सर पे वालनी होते, ठीके, तो वेरी क्लोज़ टू वल्चर, दुसरे अनकॉंडा बडे से सापको, बडे से सापको अनकॉंडा कहते हैं, अजगर, golden lion, tamarin, golden lion, tamarin, monkey कीकी तरह होता है, lion नहीं है, ये monkey, monkey के जैसे animal है, जिसके body पर गोल्डे बड़े बड़ लोते हैं ठीके golden house होते हैं बड़े-बड़े ठीक这么 long golden है होते हैं का नाम है golden है जो रहते हैं है कलरफुल बड़े साइस के पैरेट्स आते हैं दोजा कॉल्ड मकाव एक्सेटरा ठीके अगर फिर भी आपको यह अनिमल्स देखना है तो गूगल पर डाल दो मैं भी कोशिश करूँगा इमेज़ेस दालने की सेकेंड क्वेशन इन विच रीजन आदिस अनिमल फाउंड वाया देया है इसमें भी देख लेते हैं देखो यहां पर यह कॉंडर दिया है इगल जैसा बड़ा सा इगल या वल्चे जैसा बड़ा सा पक्षी यह गोल्डन लायन टैमेरिन जिस स्नेक और अनकॉंड़ा स्क्व इस एलिगेटर या क्रोकोडाई ठीके कि फिश आगे अनकॉंड़ा फ्लैमिंगो ठीके यह पक्षी का नाम है फ्लैमिंगो और यह स्वाड फिश इसके आगे बड़ी सी इसकी बड़ी सी बीक होती है चोज टाइप तो इसको सौड कहते तलवार जैसी इसकी आगे का इसका जो माउट रहता है तलवार जैसा रहता है तो इसकॉल सौड फिश निक्स्ट सेकेंड क्वेशन क्या पूचा है यह अनिमल कौन से रीजिन में पाए जाते हैं और इनके हैबिटेट क्या है ठीके इन फॉरस में तो आप देख सकते हो अनाकॉंडा अनाकॉंडा अमाजॉन बेसिन में बहुत पाया जाता है क्योंकि यह घने जंगल होते हैं एवर ग्रीन फॉरस्ट तो यहां पर यह सब प्राणी पाए जाते हैं ठीके और यह तो ओशन में पाए जाती है सी में देखो साउथ अट्लैंटिक ओशन में फिश फिश फ्लैमिंगो बर्ड है जो यहां पिर गुब-पाया जाता है जहां कम बारिश होती है ठीके टो कहुंकि में हैए खान कंग रहन सेहं अएक igen Bailey Star सब्सक्राइब एक्स्टेंट ठीके फॉरस्ट रीजिन को उसके एक्स्टेंट के इसाब से क्लासिफाइब करो तो आप देख सकते हो एक्विटोरियल एकविटोरियल फॉरस्ट ब्राजिल के नॉठ में है थी के दिस कि अधि एकविटोरियल्स सिट जो एमज़ान रिवर बेसिन में क्योंकि यहां पर बहुत रेन होती है ठीके और यह एरिया-पूरा स्वेंप Bergenh मतलब पानी से भरा रहता है और यहां से एमाजॉन एमाजॉन रिवर यहां से इमर्ज होती है और यहां पर आकर खाली होती है ashesग यो ट्रोपिकल ग्रास लेंड ट्रोपिकल ग्रास लेंड मतलब घास के मैधान हटाँ इह हल्का लाइड ग्रीन अ definhrate लंड डार्क ग्रीन में इहां पर पैंपर सेटेट्ट्रास लेंड में रिए यहां पर स्वेंपि लेंद्स यानि दलद ही की चड़ वाला एरिया जहां पर रहता है मतलब दलदलगा तो यहां पर आप देख सकते हो से कि यह स्वेंटानल में आथा अरू यहां पर अनक ऑन्डा जबाए बीचते पार reden restrictions जाते हैं जालाज़ फिर hot deciduous forest यह पार्ट पूरा जो light green में है यह hot deciduous forest है जहां पर flamingo etc this is hot deciduous forest ठीके फिर tropical grassland तो यह जो सवाना का जंगल है सवाना सवाना का जो area है this is tropical grassland यह घास के बड़े-बड़े मैदान होते हैं ठीके और जो yellow में दिया है ठूर्णी सब्स यह रेगिस्तान है ठूर्णी सब्स मतलब काटे-दार जाडिया मिलेगी छोटी काटे-दार जाडिया मिलेगी और ज्यादा-तर रेग्स्तान वाला हिस्से तो यह desert नहीं है बट यहाँ पर कम बारिश होनी की वज़े से छोटे और काटे वाले पौधे पत्ते घास पूस जाडिया मिलती है ठीक है छोटे काटे दार जाडिया यहां पर मिलते इस इस कॉल थौनी सब्स और राइट तो हमने एक्सेंट के इस सबसे आपको बताना है कौन सा रीजिन क्या है ठीक है तो और फिर यंवधार iç फारे सब्सक्राफेचरण स nella कर्यंद ये अवरफिकन फ्रैolैस है ऍृपनल धर निचे फार्त है जहां पर फ्लैमेंग गों पाई जाते यह रगिसिड्यास पाय जाते है पर मतलब सीजनल फॉरज जहां सीजनल रेन होती है तो पेड़ होते हैं बारिश के सीजन में हरे भरे रहते हैं और जब मौसम सुखने लगता है पजड़ा मतलब वहां पर पत्ते जड़ देते हैं पेड़ ताके एवैपरेशन कम हो ठीके पिर यह एरिया में थौरनी याने काटे जाड़ी है ठीके कटिंगा देखो यह पौधे का भी नाम है और पूरे एरिया का भी नाम है कटिंगा हमने चैप्टर के स्टार्ट में देखा था कटिंगा टाइप का प्लांट ठीके कटिंगा एक पौधे का नाम है और उसके आधार पर पूरे एरिया का नाम कटिंग है या एरिया के नाम के हिसाब से पौधे का नाम कटिंग है ठीक है जो थौरनी पौधा होता है काटेवार पौधा जो जहां बहुत कम बारिश होती वहां उखता है ठीक है कैक्टस की तरह और लास्ट में यह बज़ गया है पैंपस में कौन से टाइप का ग्रास लेंड है टेंप्रेट ग्रास लेंड तो ग्रास लेंड मतलब गहास के मैदान यहां पेड़ नहीं होते हैं घास ही घास होती है इन विच कंट्री टू एक्विटोरियल फॉरस्ट ऊक्यूपा ग्रेट एरिया वाट कुड़ एधर रीजन बिहाइंड इट तो कौन से देश में एक्विटोरियल फॉरस्ट जाधा पाया जाता है और उसके पीछे की वज्जे क्या है तो आप देख सकते हैं एक्विटोरि फॉरस्च जढ़ा फॉर्सट ज़ादा पाए जाता है इसकी सबस्केज़ते है कि यह एरिया कि नज़दीक है तो यहाँ पर बारिश जयादा होती है और अच्छीखासाओ सब्सक्राइड मिलोगे डिफोओ मैं von को दे चुका हूं second which type of forest found in India are not found in Brazil ऐसे कौन से जंगल है जो इंडिया में है लेकिन ब्राजील में नहीं पाया जाता है तो इंडिया का मैप देख लेते हैं ठीक है तो देखो हिमालियन फॉरस्ट हिमालियन फॉरस्ट जो इंडिया में है ब्राजील में नहीं पाया जाता है कहीं पे भी ठीक है और इंडिया में पाया जाता है और राइट हिमालियन एंड कोस्टल फॉरस्ट नेक्स्ट थर्ड क्वेशन हमें दोनों देशों को कंपैर करके बोल कंपैर करने के लिए कहा जा रहा है इंडिया और ब्राजील में कंपैरिजन करके बताने एक लिए कहा जा रहा है ठीक है ?Third Question, फाउनद इंडिया टू ऐसे कौन से जंगल है जो similar है ब्राजील भी और लिए अंडिया में भी मतलब दोनों देशों में पाय जाते हैं ऐसे कौन से जंगल है जो दोनों देशों में पाय जाते हैं टो equatorial forest दोनों देशों में पाए जाते हैं ठीके, hot deciduous forest और thorny subs, एक, दो, यह तो सब जगा, दोनों देशों में पाए जाते हैं, ठीके, तो यह दो लिखिए, और यह equatorial forest आप लिख सकते हैं, कि evergreen forest रहते हैं, या वो नहीं लिखना है, तो भी, मतले लिखे हड़去 Less Josh Dawson सुँगों देशों में पाया जाते हैं ठीके कहbellia s.t. वुरेस्शष्ण एन्टु ऑन सब्सुन हाली दो का इनाम लिखना है ऐसे निक्स्ट इन विच कंट्री अग्रेट डाइवरसिटी और वेजिटेशन इस फाउंड जादा मतलब विभिन प्रकार के जादा वेजिटेशन याने फॉरस्ट किदर पाये जाते इंडिया में या ब्राजील में तो आप इसली देख सकते हो ब्राजील में छे टाइप के फॉरस्ट पाय में डeira six type of forest तो कि दर जादा diversity ऐए ब्राजील आज का भी आंसर हTom ठीक अग्रम आंसर लिक के नहीं रहाऊं अबत कर रहा हो बोल रहां ठीक है तो कि दर जादा डाइवर्सिटीज आपको मिलेगी ब्राजील में नेक्स्ट कंसीटरिंग दे क्लाइमेट वेजिटेशन टाइप इन विच कंट्री विल फॉरस्ट बेज्ट उक्यूपेशन फ्लरिश क्लाइमेट और वेजिटेशन के हिसाब से कौन से देश में फॉरस्ट के आधार पर जो होता है जेंगल से बहुत सारी चीजें मिलती है जैसे रब और हनी ठीके ऐसा सब उक्यूपेशन जो जंगल के आधार पर होता है तो कौन से देश में ज्यादा आख्यूपेशन पाया जाता है तो इसका भी आंसर according to me it's Brazil ठीक है लेकिन मैं confirm नहीं हूँ इसके answer के बारे में I'm not confirmed ठीक है मैं को यह देखना पड़ेगा but remaining all answer एगी first वाले का answer ब्राजील और reason है equatorial forest ब्राजील में ज्यादा पाया जाता है ठीक है और इसका reason है heavy rain and plenty of sunlight ठीक है second cancer में आपको बचा चुका हूँ क्या कौन से जंगल इंडिया में पाये जाते हैं लेकिन ब्राजील में नहीं पाये जाते हैं ठीक है तो उसका answer था हिमालियन फॉरस्ट एंड कोश्टल फॉरस्ट फॉरस्ट फिर कौन से ऐसे जंगल है ठीक है जो ब्राजील में पाये जाते हैं और इंडिया में भी पाये जाते हैं दोनों देशों में पाये जाते हैं तो इसका answer है hot deciduous forest और decidious forest या आप सिर्फ decidious forest भी लिख सकते हो df and दूसरा है thorny subs ठीके short form में लिखा है मैंने hot decidious forest thorny subs next कि कौन से देश में ज्यादर diversities है ठीके तो ब्राजील में है ब्राजील ब्राजील यहां पे भी मैंने ब्राजील में ठीके और what is the reason behind it ज्यादर diversity कहां पाई जाती है vegetation में forest में और उसके पीछे की वज़े क्या है ठीके तो ज्यादर डाइवर्सिटी ब्राजील में पाई जाती है और उसके बीचे की वज़े है physiography land structure physiography physiography climate and rainfall तीनों reason लिखना आपको climate and rainfall physiography climate और rainfall इसके पीछे की वज़े है ठीके next consider the climate and vegetation टाइप in which country will the forest अभी climate और vegetation के हिसाब से कौन से देश में जादा जंगल के आधार पर occupation होगा तो यह answer में शूर नहीं हूं लेकिन मैं अपने अंदाजे से बर्राइब बता रहा हूं ब्राजी नेक्स्ट जोग्रफिकल एक्स्प्लेनेशन इसके बारे में अ great diversity in wildlife is found in Brazil अभी हम लोग ब्राजील का wildlife पढ़ रहे है उसका जोग्रफिकल एक्स्प्लेनेशन बहुत सारी विभिंता है मतलब different different type of animals different different type of species जंगली जीवों की पाई जाती है ब्राजील में देन अनी अधर कंट्री इन दर वर्ड दूसरा किसी देश में ब्राजील मतलब ब्राजील में सबसे ज्यादा टाइप के विभिन अप्रकार के जंगली जीव पाए जाते हैं as compared to other countries of the world in swampy area of Pantanal यूज अनाकॉंडा फाउंड देको पैंटानल में क्या पाए जाते हैं बड़े साइज के अनाकॉंडा ठीके अनाकॉंडा बड़े पाइथन जब पाइथन बहुत बड़ा साइज ले लेता है उसको अनाकॉंडा बोलते हैं या आप अनाकॉंडा बोल स ले इत मंकी पूंडा एक्सेटरा फाउंड इसके अलावा ब्राजील में दिंटिर ये एक छोटा सा में जरे हैसका रहे होता है है ठीक्ल में ने यह समट साइज पाया जाता है ठीक है जो रैयट साइज में रहता है इसके अलावा क्रॉकोडाइल ठीक है अगर इसको आपको देखना है तो आप सरिफ गूगल पे नाम डालो यूविल इसली सी इट वैसे मैं इमेजेस आड़ करने की कोशिश करूँगा क्रॉकोडाइल अलिगेटर अभी आप सोचोगे क्रॉकोडाइल और एलिगेटर तो एक ह और फिर दोनों में सिर्फ थोड़ा सा फेस का मतलब इक दम पतला रहता है ठीक है वह दोनों क्लोजी ये थोड़ा सा डिफरेंस रहता है बहुत सारे मंगी पाए जाते हैं पूमाज पुमास लेपर्ड की तरह होते हैं पुमास लेपर्ड और जेगवार की तरह होते हैं लेपड ठीक है लेपड की तरह ही होता है size का फर्ख होता है बस एक्सेटरा फाउंड अमंग द फिश वराइटीज मेंली सॉड़ फिश आ फाउंड इन द सी वाइल पिंक डॉल्फिन आर और पिराना फाउंड इन द रीवर ठीके अखर मचलियों की बात करें तो सॉड़ फिश पाई जाती है वहां के समुद्र में राजिल के इसके अलावा पिंक डॉल्फिन और पिराना मच्छी फिंक डॉल्फिन फिश और पिराना फिश पाई जाती है वहां के नदियों में ठीके कॉंडर विचा यूज इन साइज आ एंड फ्लाई हाई इन द स्काई ठीके फिर एक बर्ड पक्षी चील की तरह इगल की तरह या फिर आप बोल स अंडर नेक्स्ट वेरियस टाइप आफ परेट वहां पर विभी अलग अलग तरेके के परेट ठीके मकाव यह भी परेट की तरह होते साइज में बड़े होते हैं एन फ्लैमिंगोगोश बागुले को कहते है बगला ठीके अधा मेजर बर्ड फाउंड यहां पर बहुत ज्य याने लाखो ठीके वेन मिलियन दस लाख होता है ठीके तो लाखो इंसेक की वराइटी इस पाई जाती है ब्राजील की जो वाइड लाइफ है यह बहुत रिच और डाइवर्स है बहुत बहुत जाधा है और बहुत विभिन मतलब उसमें बहुत डिफ्रेंट डिफरंस टाइप के बहुत मिलेंगे ठीके नेक्स्ट डिट्रेशन ओव एन्वीरमेंटल इस एन्वाइमेंट इस हैपनि द्मॡ इंसानों द्aggio आवारा एंवार्मिणन्त को हाणि याँ नुकसान पहुचा आ या बर्दाग्रीडरी शब्डेशन ठक क्यों इंलीगल तरीके से स्मगलिंग हो रही है जंगली जीवों की इलीगल स्मुंग्लिंग हो रही है गैर यह कानुनी तोर पर खरीदा और बेचा जा पूर्ण फिर उजाड़ा जाता है और जला दिया जाता है एग्रिकल्चर की खेती को खेती होने के बाद जो बचा हुआ है उसको जला देते हो आके लिए और उसका वहां पर क्या नाम है रोका फिट के इस जंगलों को काटना Pollution जो Industries icas.ca से Pollution और etc. ठीके यह सारी चीज़े degradation कर रही है environment को ये सारी चीज़े Brazil के environment को क्या कर रही है बरबाद कर रही है ठीके तो roka क्या है यहां पे दिखो last में दिया है chapter के end में ठीके यहां पे chapter के end में roka दिया है बाद वहां पे आरौ के यहां पर आरोशी यह बस individual कंस स्पेलिंग का फोड़ा करेक्षिनन अब्हूत इस रोक में शिफ्टिं एक्रीकल्चर को रोका कहते हैं ठीक Ee नाच इस भीजूरी त्ड़िस। है वो एक जमीन पर चेए नाच करते हैं तीन माय vegetation जला देते हैं ठीक है और आगे की जमीन पर चल देते और आगे चले जाते हैं दिस इस कॉल्ड रोका आगे जाते हैं आगे जो जंगल है मतलब एक जगा खेती करते हैं उनको जब लगता है कि वहां की फटीलिटी कम हो गई तो वह जगा छोड़ देते हैं और आगे के जंग यहां के जंगल की जो जमीन है उसको वहां के जंगल के जो पॉधे पेड वेजिटेशन उसको काटा जाता चला दिया जाता है आं इस पैच अफ लेंड सबस्टी सबस्टिस्टेंस टाइप ऑफ अगरी कलच्टिर इस फॉल्डू और फिर इस जमीन पर गुजारे के लिव लिए खेती की जाती है गुजारे वाली गुजारे के हिसाब से खेती वाड़ी की जाती है अगले कुछ सालों तर दिस इस कॉल्ड रोका और राइट तो यहां पर जो रोका है आइ हो्प आपको समझे घिया ही के अस्वめてलम कटूरे काट चना उजाड़ना रर जलाना स्वेमियर निक्स्ट ब्सकहिए जीस चनुलीच वी मौन्ट विस दिस खेती लजो AL तो यह सब प्रॉब्लम जेल रहें सो कांसी प्रॉब्लम डी फॉरेस्ट्रेशन रिग्रेडेशन ऑफ एन्वायमेंट के मैंनी एंडेमिक स्पीशीज आर अन्दी वर्ज ऑफ गेटिंग एक्टिंड विकॉस अप दिस एश्यू और बहुत सारे ऐसे जीव जो खतम होने के कागार पर है बहुत सारे ऐसे जीव जो विलुक्त होने जा रहे है विलुक्त हो रहे है मैंनी एंडेमिक स्पीशीज बहुत सारी रैर कम पाए जाने वाली प्रजातियां बस खतम होने पर नोक पर है वर्ज टॉप ऑफ गेटिंग एक्स्टिंग विलुक्त हो जाएगी विकॉस अप दिस इश्यू यह प्रॉब्ल है जिसकी वाज से डिग्रेडेशन ऑफ एंबायमेंट हो रहा है अजर रेजल्ट बहुत सारे स्पीशीज जो एक्दम एंड पर है ठीक है विलुक्त होने वाले डिसपीर हो जाएंगे नेक्स्ट डू यू नो कुछ जीके है देख लो असर्वे डन इंग टू तू तू 131 स्क्वार किलोमेटर ऑफ लैंड इस अंडर फॉरस्ट इन ब्राजिल एड अल्रेडी डिग्रेडेड इन डाट यह ठीक है एक सर्वे किया गया दोहजार सोला के सर्वे के हिसाब से पांच हजार आठ से एककत्ति स्क्वार किलोमेटर की जमीन ठीक है बरबाद हो गई बत नेक्स्ट नेक्स्ट यह टोपिक तोमिंट एंचें तिस हो मउत क्नट त डाडाट लिजरेटल एक्स लेसंड अंडिया का जौग्रुवे कोडैशन में 6 banget कंट्री ऑंद कोлом का चेह अथि इंधिया इस सी डाइवर्स इंडिया इस अंड द्रलूं कोमनेंट 8 advantering सि डिवर summation मतलब मतलब दाइवर içों प्रणी में प्राइब कांट्री है के इसां इंडिया में बहुत शार हे अलग अलग प्रकार के अलग पॺणी अ मेनी स्पीश हो एपन एंडिया में बहुत सारे जंगली अलग-अलग प्रकार के प्रजाती के जंगली अलग-अलग प्रजाती के एनीमल्स पाए जाते हैं इपर फोट इपिर्च जंगल यहां 있ifik होट और्पाहते हैं वहांड राइनोसरस और फाउंड इनरे मार्शी लेंड ऑसता एक सिंग वाले गिंडी होट राइनों राइनो सर्स वन होंड एक सिंग वाला गिंडा कहां पाया जाता है दल्दली और मार्शी लेंड में आसाम की जो दल्दली और कीचड़ी वाला जमीन है वहां पर एक सिंग वाला राइनो पाया जाता है ठीक है वाइल डैश जंगली घोडे देखो एश घोड़े से बड़ा एक घोड़े से चोटा ठीक है और घदे से बड़ा एक एनिमल होता है जिसको एस कहते हैं ठीक हिंदी में उसको खचर कहते हैं खचर हिंदी उर्दु में एक्सेटरा तो घोड़े से छोटा होता है ठीक है और घदे से बड़ा होता है ठीक है थोड़ा सा डॉंकी से बड़े साइस का होता है उ से राजिस्तान गुजराथ वहां पर जंगली ऊंट और एश पाए जाते हैं स्नो लेपर्ड एंड याक्स आ फाउंड इन स्नो कैप्ड रीजिन ओफ हिमालिया इसके अलावा स्नो लेपर्ड और याक याक बड़ा सा काउ के साइस के एनिमल होता है ठीक है वाइफ और याक प्लेयर टॉप पार्ट में ठीक है इंडिया का जो नौथ पार्ट है जहां पर हिमालियन माउंटन से वहाँ पर स्नो कैप रीजिन में स्नो लेपर्ड और याक पाए जाते हैं स्नो के बीजिएंड एंटी लोप और मंकी रफाउंड इन पैनिंसुलार रिजिन और इंडिया यह बड़ा सा बैखो होता है ठीक ही संब्रक्ष्ट का बड़ा सा बफड़ों के जैसा एक आंनी SM, ब्ल की तरह ठीक है, साइसे बल से बुलहेंगे शिते साइख साइस सेटल पर सहे बड़ा सब्सक्राइब मुर डबल होता है समझ लो ठीके और वो थोड़ा सा फिजिकली भी बहुत स्ट्रॉंग होता है बाइसें और उसके लेग्स वाइट होते हैं बॉडी ब्लैक होती है ठीके सूप कलर में रहता है इंडियन बाइस डीर हीरन एंटी लोग हीरन की तरह होता है साइज में थोड़ा जाते हैं इसके अधिके देखो यह में मंकी भाइस डीरें अंटी लोप्स यह सब जादा पाए जाते ठीके रिया में आशाम क्या ऑपास किया पाए जाते रइनोस वन हों रा मेंश्र और अधेजिक है एली सानट सब और न grимо के होट एंड ड्राइ फॉरस्ट में पाए जाते हैं ठीक होट एंड फॉरस्ट में यहां पर डेसीडियस फॉरस्ट में नेक्स्ट । ध्रोट ह्रोर एंदिया इस दोंने कंट्री इन दों लॉल्ड वर्ल वेर बोट टाइगर νायें इंडिया पूरे विश्वा में कैसा देश है जहां पर लायन भी पाए जाते और टाइगर भी पाए जाटा ठीक है यहां पर दोनों प्रजाती पाए जाती लायन एस टाइगर मतलब ऐसा कोई देश दुनिया में नहीं जहां पर दोनों एक साथ पाए जाते हैं एकसेप्ट इंडिया रिवर एस्टूरीज एंड कोस्टल एरिया और होम्स ओफ मैनी टर्टल्स क्रॉपोडाइज ऑन गेवियाज गेवियाज गेवियल को घरियाल कहते है ठीके नदी और एस्टूरीज है जो इंडिया में यह किसका घर है नदी नदिया एस्टूरीज जहां समुद्री पानी मिलता है जहां नदी समुद्र से मिलती है कोस्टल एरिया समुध्री टत्ट यह बहुत सारे समुध्री केच्वे और नदी के कच्वे ? क्च्वे यह इंडिया में पाए जाते हैं इंडिया की एस्टूरीज में रीवर्ज में और कोस्टल एरियाज में अब बहुत सारे पक्षियों का घर क्या है बहुत सारे पक्षियों का घर इंडिया के जंगल है और इंडिया में जो वेट लेंड्स है जो दल्दली कीचड एरिया है वहाँ पर बहुत सारे टाइप के पक्षि भी पाए जाते हैं जैसे मोर पिकॉक इंडियन बस्टर्ड ठीके यह भी एक पक्षि है ठीके और इसकी टांगे बड़ी होती है बॉड़ी का साइज बड़ा होता है इंडियन बस्टर्ड देखो मैं वीडियो के एंड में इनके इमेज़ेस दालने की कोशिश करूँगा या मेडल में जैसा एज़स्ट होगा ठीके बट नाम के साथ आल पोट इट किंग फिश चोटा सा ब कॉलमोस इतना ही रहता है लेकिन इसके पंक बड़े होते ह。」 बहुत कलिर्फूलग रउस दॉठ बड़क पता होगा ने सब इंडिया में पाय जाते है ठीक और भी नाम ए पैराकीट्स पैराकीट्स मतलब छोटे पैरेट्स होते हैं जैसे के लव बर्ट्स एक्सेट्रा क्रे क्रेंस क्रेंस जो पानी में से क्रेंस बग लेकर जैसा एक अनिमल होता है बगला का बोल सकते हो फ्लैमिंग नहीं थोड़ा सालग होता है उससे पिजिंस कबूतर आल दिस स्पीशीज मेक इट लैंड ऑफ यूनिक हैबिटेट और यह सारी प्रजाती इसको इंडिया को हमारे क जंगली जीवों का जंगली जीवों के हैबिटेट का एक यूनिक लैंड ठीके यूनिक मतलब सबसे हलत हटके मैंनी स्पीशीज ऑवाइल लाइफ आर ऑन दी वर्ज ऑफ एक्स्टिंशन फ्रॉम इंडिया विकॉस ऑफ इंडिया में भी बहुत सारे जो वाइल्ड एनिमल् ठीके एकडम वेलुपत होते कागार परें मतलब एक दम एकडम हrau यहाले क्यूं विकॉस ओफ पोचिंग मतलब जंगलो को काट कर घर बनाना ठीके जंगलो को काट कर खेत बनाना खेती ओंगाना इसको कहते है पोचिंग जंगल कम होते जा रहे है complètement बढ़ रहा Ap leड रहे है ठीक है अग्री कल्चरल फार्म बढ़ते जा रहे तो जंगल को काटा जा रहा है पोचिंग पल्यूशन ठीक है एंड रैपिडली ओकरिंग डीफॉरेस्ट्रेशन और बहुत थेजी से जंगलों को काटना अब कौन से जानवर एकदम विलुप तोने के कगार पर है एक्जैम् बायोस्पियर रिजर्फ और प्रोटेक्शन ऑफ वाइल डाइफ एंडी फॉरस्ट इन इंडिया सरकार ने इंडिया की क्या कोई है बहुत सारे नैशनल पार्ग बनाए है ठीक है जैसे मुंबई के करीब में है बोरीवली साइड पर क्या राजिव गांधी नैशनल जंग्ли जीवों को बचाने के लिए बहुत सारे नैशनल पार्ग बहुत सारी वायलफ सकैन चुरी बर्ड सकैन चूरी ठीक है बनाए गए अन्ट वायोस्पियर रिजर्फ बनाए गया है ताकर जंग्ली वाइद लाइफ को प्रोटेक्शन जीया मेंध भी जंगलों की हिसा जब से आया तो मैं तुमको बता दो आरे रे कॉलेनी का मेंटर बहुत चल रहा है ठीक है आरे जो इंडिया का लंग जो मुंबई का लंस बोला जाता ठीक है अरे कॉलनी जो ग्रीन एरिया पूरा पूरा जंगल पूरा बर्ड्र के लिए एक वोगते ना एक एक रिजर्व एरिया था मुंबई का आप वहां पे भी मेट्रो टेंग की वज़े से जंगलों की कटाई हो रही थी बट क्यूंके अभी नियू गवर्मेंट आई है और उसने जो अगाड़ी आई है और उसने वह रोक दिया है ठीके तो बहुत अच्छा काम किया है वरना वह सार में फिर सारे question answers है और मुझे नहीं लगता एक भी answer because I know अगर आपको लेसन समझा तो answer आप easily ढूल लोगे और रोका में explain कर चुका हूं यहां पे कुछ पेड़ों के pictures दिये decidious forest के और evergreen forest के और thorny vegetation के एक्सेटर ठीके तो खुछ पेड़ों के नामे देखो डियोडर ऐसा दिखता है पाव ब्राजिल ठीके नेक्स्ट स्पाइन ट्री पाइन ट्री और खेजादी ठीके नेक्स्ट एनिमल्स के मैं आपको pictures अड़ करने की कोशिश करूंगा आखर झाल